So hey guys what's up welcome back to the another video. तो कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। So guys finally Pokemon go की ओर से अनाउंसमेंट हो चुकी है दिसंबर मंथ के अंदर होने वाले सभी इवेंट के बारे में। प्लस मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन से आपको न्यू पोकेमॉन देखने को मिलेंगे। साथ में आपको रेड वगैरह के अंदर mega raid, research breakthrough, radars और स्पॉटलाइट के अंदर कौन कौन से न्यू पोकेमॉन देखने को मिलने वाले हैं। तो बस आपको वीडियो के अंदर एंड तक बने रहना और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट दिलाते रहिए। ओके गाइस, तो चलो पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको फाइव स्टार रेड के अंदर कौन से पोकेमॉन देखने को मिलेंगे। तो देखो पोकेमॉन तो कोई भी न्यू नहीं है, बट काफी अच्छे पोकेमॉन है जो कि आपको देखने को मिल रहा है। जिसमें से पहला पोकेमॉन है विरिजियन, जो कि आपको एक दिसंबर से आठ दिसंबर तक देखने को मिलेगा, ठीक है, रेड के अंदर। इसके बाद आता है अपना टेराकियन, जो कि रॉक टाइप पोकेमॉन है एंड ये आपको जो है आठ दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद आता है हमारा कोबेलियन, जो कि देखने को मिलेगा आपको पंद्रह दिसंबर से तेईस दिसंबर तक, ठीक है। एंड इसके बाद लास्ट में आता है अपना क्योरेम, जो कि आपको तेईस दिसंबर से एक जनवरी तक देखने को मिलने वाला है। तो मेनली आपको ये चार पोकेमॉन देखने को मिलने वाले हैं रेड के अंदर। एंड डेट वगैरह को आपको इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको इतना पता होना चाहिए कि कौन सा पोकेमॉन आने वाला है, ताकि अगर आपका कोई भी इसमें से फेवरेट हो तो आप उसके लिए जो है आराम से रेड पासेस को सेव करके रख सको। ओके गाइस, तो चलो अब बढ़ते अगले अपडेट की ओर। तो यहाँ पर आपको मेगा रेड के अंदर तीन पोकेमॉन देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें से पहला होने वाला है अपना मेगा एबोमसनाओ, जो कि आपको एक दिसंबर से आठ दिसंबर तक देखने को मिलने वाला है मेगा रेड के अंदर। एंड then इसके बाद आता है अपना मेगा एग्रोन, जो कि आपको आठ दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक देखने को मिलने वाला है मेगा रेड के अंदर, ठीक है। एंड अब लास्ट में जो पोकेमॉन आने वाला है ना मेगा रेड के अंदर, वो एकदम न्यू और कमाल का पोकेमॉन होने वाला है, जो कि है अपना ग्लेली, जो कि आप देख सकते हो। और बाकी ये आपको देखने को मिलने वाला है मेगा रेड के अंदर पंद्रह दिसंबर से एक जनवरी तक, ठीक है। क्योंकि ये न्यू पोकेमॉन है तो इसका जो है काफी लंबा ड्यूरेशन है आने तक का गेम के अंदर। तो ये आपको जो है देखने को मिलने वाला है न्यू फ्रेश मेगा रेड के अंदर न्यू मेगा पोकेमॉन, ठीक है। एंड बाकी मैंने आपको बता दिया मेगा रेड के अंदर आने वाले पोकेमॉन्स के बारे में, ठीक है। तो चलो अब बढ़ते अगले अपडेट की ओर। तो चलो मैं आपको बताता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट के बारे में। लेकिन यहाँ पर एक और बात है कि ये इवेंट की फुल इन्फॉर्मेशन अभी pokemon go की ओर से रिवील नहीं हुई है, जस्ट उनके बारे में जो है ऊपर ऊपर से बता दिया है, मतलब कि नेम वगैरह रिवील कर दिया, बट क्या क्या उसके अंदर आने वाला है ना वो अभी तक बताया नहीं है। तो आप बस एक बार सुन लो, बाकी आपको अभी इतना जो है इसके बारे में मतलब कि डीप में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो देखो आपको तीन दिसंबर को जो है ना एक heading to Hoenn mega raid day करके इवेंट देखने को मिलने वाला है, मतलब कि वही कुछ मेगा रेड डे आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि कोई होइन रीजन का पोकेमॉन होगा उसका आपको मेगा रेड डे देखने को मिलेगा, यानी कि आप समझ के चलिए कि आपको अगेन पांच फ्री में रेड पास देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो ये कुछ होने वाला है तीन दिसंबर को। एंड इसके बाद आपको छह दिसंबर से ग्यारह दिसंबर के अंदर एक माइथिक ब्लेड करके इवेंट देखने को मिलने वाला है, जिसकी फुल इन्फॉर्मेशन अभी तक कुछ रिवील नहीं हुई है pokemon go की ओर से, बट नाम बता दिया इन लोगों ने, ठीक है। तो क्या हो सकता है आप मेरे को कमेंट करके बताना, मेरे को भी कुछ पता नहीं है। एंड इसके बाद आपको जो दस दिसंबर को देखने को मिलने वाले हैं न्यू इलाइट रेड्स, मतलब कि इलाइट रेड तो ऑलरेडी होती आ रही है जो कि आपको होपा अनबाउंड की अभी मिली थी, बट इस बार इसके अंदर एक न्यू पोकेमोन हो सकता है इलाइट रेड के अंदर है। अब कौन सा हो सकता है यार वो भी मेरे को पता नहीं है, बट आपका क्या राय है मेरे को वो भी कमेंट करके बताना। बाकी तो चलो यार देखते जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपको वो बताता जाऊंगा आज समय के साथ, ठीक है। एंड इसके बाद आपको टेन दिसंबर से इलेवन दिसंबर के बीच में एक Keldeo की स्पेशल रिसर्च देखने को मिलने वाली है, जिसमें से आपको जो है एक new fresh Pokemon finally game के अंदर देखने को मिलने वाला है, जो कि होने वाला है Keldeo. बट आपको इसको गेट करने के लिए जो है एक स्पेशल रिसर्च को कंप्लीट करना होगा, ठीक है। वो आपको दस दिसंबर को मिल जाएगी आराम से। तो ये इवेंट एक, ठीक है। अब इसके बाद आपके पास december community day, जो कि आपको पता है कि दिसंबर के अंदर आपको जो है ऑल पोकेमोन देखने को मिलने वाले, जो कि आपको पिछले साल और इस साल जो है देखने को मिले थे कम्युनिटी डे के अंदर, वो सब आपको इस december community day के अंदर देखने को मिल जाएंगे। और ये दो दिन का इवेंट होगा जो कि सत्रह और अठारह दोनों तारीख को चलने वाला है, ठीक है। तो यार मतलब कि मजे ही मजे है इस वाले कम्युनिटी डे के अंदर, तो जो से आपने पोकेमोन कैच नहीं करे ना, डायनो वगैरह सब कैच कर लेना बिंदास होके। तो इसके बाद आता है आपका winter holiday part one event, जिसके अंदर आपको जो है विंटर के special costume Pokemon I think देखने को मिलने वाले हैं। तो ये इवेंट आपका जो है पंद्रह दिसंबर से तेईस दिसंबर तक चलेगा। तो ये पार्ट वन है, तो इसी को कंटिन्यू करते हुए आपका पार्ट टू चालू होगा तेईस दिसंबर से इकतीस दिसंबर तक, ठीक है। तो लगभग आपके पास जो है सोलह दिन का ये इवेंट होने वाला है विंटर हॉलीडे वाला, ठीक है। तो अब अगला जो आपका इवेंट होगा वो होगा चौबीस दिसंबर से पच्चीस दिसंबर तक, यानी कि कुछ दो दिन का इवेंट होगा, जो कि विंटर वंडरलैंड करके ये इवेंट होगा। अब क्या होगा इसके अंदर वो यार pokemon go वाला ही जाने, हम कुछ नहीं बता सकते, जब इन्फॉर्मेशन आएगी तभी आपको बता पाएंगे, ठीक है। एंड इसके बाद आपके पास आता है चौबीस दिसंबर को लास्ट एक इवेंट, जिसमें आपको जो है एवालुक का रेड डे देखने को मिलेगा। बट ये सिंपल एवालुक नहीं होगा, ये हिजान रीजन का होने वाला है एवालुक, मतलब कि आप समझ सकते हो अपना हिजान रीजन का ग्रोलाइथ आ चुका है, अर्कनाइन आ चुका है, उसी तरीके से अब ये एवालुक कुछ आने वाला है, ठीक है। तो इसका रेड डे होने वाला है, यानी कि अगेन आपको जो है पाँच फ्री में रेड पास देखने को मिलेंगे। तो ये कंप्लीट मैंने आपको जो है इस इवेंट की इन्फॉर्मेशन दे दी, जो कि आपको दिसंबर मंथ के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन वीडियो अभी तक खत्म नहीं हुई है, आपको अभी रेडार्स और स्पॉटलाइट आर के बारे में बताना बाकी है यार, बहुत बड़ी वीडियो बनने वाली है। तो रेड के अंदर कौन से पोकेमोन आने वाला है वो तो आपको ऑलरेडी पता ही है, जिसमें से पहला आता है Virizion, then Terrakion, then Cobalion, then Kyurem. But इसके रेडार के बारे में बताना I think so आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा जानना, बट मैं फिर भी बता देता हूँ। देखो आपको जो है सेवन का जो टेबल है ना, उसी के अकॉर्डिंग आपको ये देखने को मिलने वाले रेडार, यानी कि सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, फिर ट्वेंटी वन, फिर ट्वेंटी एट है ना, उसी के अकॉर्डिंग आपको ये रेडार देखने को मिलेंगे। यानी कि सेवन दिसंबर को आपको मिलेगा विरिजियन का रेडार, देन फोर्टीन को टेराकियन, देन ट्वेंटी वन को कोबेलियन एंड ट्वेंटी एट को क्यूआरएम, ठीक है। तो सेवन के टेबल के अकॉर्डिंग आपको ये रेडार देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं रिसर्च ब्रेक थ्रू की। तो देखो रिसर्च ब्रेक थ्रू के अंदर आपको जो है इस बार ऐसा नहीं है कि आपको हर महीने जो है ना अलग अलग पोकेमोन, मतलब कि एक ही पोकेमोन देखने को मिलेगा एक ही मंथ में, ठीक है। आपको इस बार जो है रैंडमली कोई भी देखने को मिल सकता है। अब कौन सा रैंडमली मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको जो है एक दिसंबर से एक मार्च, यानी कि दो हज़ार तेईस का एक मार्च, उनमें से आपको कोई भी इनमें से पोकेमोन देखने को मिल सकता है रिसर्च ब्रेक थ्रू के अंदर, जिसमें से अपना गलेरियन मिस्टर माइम आता है, डेलीबर्ड, बैगोन, डाइनो, Furfrou and then Goomy. And इसमें से मेरा फेवरेट तो है गलेरियन मिस्टर माइम है। आपका कौन सा मेरे को कमेंट करके बताना। बाकी आपको जो है इनमें से रैंडमली कोई भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये रिसर्च ब्रेक थ्रू इस बार थोड़ा चेंज होने वाला है, जो कि आपको पहले एक ही बार मिलता था, मतलब कि कांस्टेंट मिलता था एक ही बार में, वो नहीं मिलेगा आपको, जो रैंडमली मिलेगा इस बार। तो चलो फाइनली अब मैं आपको लास्ट अपडेट देने वाला हूँ दिसंबर मंथ की, जो कि होने वाले स्पॉटलाइट आर के बारे में। तो यार दिल थाम के सुनिएगा और कान खोल के सुनिएगा। तो पहला होने वाला है अपना वूपर, जो कि छः दिसंबर को आने वाला है, ठीक है। एंड इसका बोनस होने वाला है two into catch stardust, okay. इस पोकेमोन को कैच करने पर आपको दो गुना स्टारडस्ट मिलेंगे। अगला आपको पोकेमोन देखने को मिलेगा स्पेहल, जो कि तेरह दिसंबर को आएगा एंड इसका बोनस होने वाला है two into catch XP, okay. And then आपको ट्वेंटी दिसंबर को बर्गमाइट का स्पॉटलाइट are देखने को मिलेगा, जिसका बोनस होने वाला है two into catch candy, okay guys. And then last में आपको देखने को मिलने वाला है कोबचू, जो कि होगा 27 दिसंबर को इसका स्पॉटलाइट are and इसका बोनस होने वाला है टू इंटू कैच, मतलब कि टू इंटू कैंडी ट्रांसफर, मतलब कि पोकेमोन को ट्रांसफर करने पर दो गुना कैंडी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों के पास दिसंबर मंथ के अंदर होने वाले सभी इवेंट इन्फॉर्मेशन, सबका बायोडेटा, काला चिट्ठा, सब कुछ एकदम पोल पटरी सब खोल के रख दी है। अब आपका काम बनता है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, जिन्होंने अभी तक ये काम नहीं किया, क्योंकि यार बहुत टाइम लगता है यार ये वीडियोस बनाने में, फिर इनको एडिट करने में और फिर इनको अपलोड करने में, और फिर हमारी जो कमेंट्री होती है ना, बहुत टाइम जाता है, गले का दर्द मैं आपको क्या बताऊं। कोई बात नहीं, फिर भी आप लोगों से हम सिर्फ एक लाइक मांग रहे हैं और सब्सक्राइब करना मांग रहे हैं, ठीक है, करके जाना यार, ठीक है गाइस, बाय।